नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रेत तस्कर मामले में गुड्डू खोरगड़े नामक व्यक्ति गिरफ्तार हुआ है, पुलिस के गिरफ्त में आया है। पहले उसे तीन दिन की पुलिस रिमांड मिली और वापस फिर से कोर्ट ने उसे तीन दिन की पुलिस रिमांड में भेज दिया है। गुड्डू के घर पे कुछ अहम डॉक्यूमेंट्स, कुछ सॉफ्टवेयर प्राप्त हुए हैं, जिसमें ये आशंका है कि इसमें कई बड़े लोगों के नाम इसमें आ सकते हैं, इसमें करोड़ों का लेन देन इसमें है। ये जांच के बाद पता चलेगा कि आखिर इसमें किस किस का नाम आता है। दोस्तों, सवाल ये है कि आखिर इस प्रकार से इतने बड़े पैमाने पे घोटाला करने पे घोटाला करने का इन्हें साहस कहाँ से मिलता है? आखिर इसके पीछे जो चेहरे हैं वो चेहरे कब बेनकाब होंगे, इस पे एक बड़ा सवाल बचा हुआ है। दोस्तों, इस तरीके का जो कार्य करते हैं उसके पीछे किसी न किसी बड़े मंत्री का, नेता का पॉलिटिकल सपोर्ट होता ही है। और इसीलिए सवाल यह है कि आखिर सफ़ेद कपड़े में रहकर काले कारनामे वाले आखिर कब तक बसते रहेंगे? गुड्डू जैसे ना जाने और कितने प्यादे होंगे, लेकिन जो मेन प्यादा है उसे पुलिस कब गिरफ्तार करेगी, एक बड़ा सवाल है। इस मामले में nagpur पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार जी से बातचीत हुई, वो क्या कहते हैं वो भी सुनते हैं।
रेती के तपास में जैसा मैंने पहले बताया था, रेती के विरुद्ध बहुत सारी कार्रवाई पिछले डेढ़ से दो वर्ष में हुई है, अनप्रेसिडेंटेड एक्शन हुई है और उसके एक तपास में एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी नज़र आई है जिसमें बोगस ईटीपी के माध्यम से महाराष्ट्र के घाट से रेती चोरी की जाती थी, ये स्पष्ट हुआ है। इसमें अंदाजन जो अभी तक तपास निकला है, तपास में करीब करीब एक हज़ार बोगस ईटीपीज़ के माध्यम से सैंड तस्करी, सैंड चोरी की गई है। इसको हम पूरी तरीके से इस कॉन्स्पिरेसी को हम अनर्थ करने की के प्रयत्न में हैं। उसमें बहुत सारे आरोपी अरेस्ट हुए हैं और अभी हाल में ही जो आप आरोपी नाम बता रहे हैं वो अरेस्ट हुआ है। इसको हम आगे तक जो भी इस पूरे कॉन्स्पिरेसी में शामिल है उनको सभी को हम आइडेंटिफाई करके उनके विरुद्ध कायदेशीर कार्रवाई करेंगे। इसके लिए एक एसआईटी स्थापित की गई है और वरिष्ठ पात्री पे इस एसआईटी के काम को मॉनिटर किया जा रहा है।
दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि जो मुख्य सूत्रधार है, जो मेन प्यादा है, अगर उसे पुलिस जल्दी नहीं गिरफ्तार करती, उस तक नहीं पहुंचती है, तो जो डॉक्यूमेंट्स मिलने वाले हैं पुलिस को, उसके साथ वो छेड़छाड़ कर सकता है। अगर वो छेड़छाड़ करेगा तो इसमें एक भारी नुकसान राजस्व को भी होगा और इस देश को भी होगा। सवाल ये उठता है कि इस प्रकार से अगर वो धीरे-धीरे पुलिस की अगर जांच पड़ताल इसी प्रकार चलती रही, जो मेन प्यादा है कहीं वो बच न जाए और गुड्डू खोरगड़े जैसे नामक व्यक्ति पे ही मामला रफा दफा ना हो जाए। हमारी नज़र इस पर पूरी तरह बनी हुई है, आगे क्या होता है हम आपको ज़रूर बताएंगे। आप देखते रहें INBCN NEWS अपने दोस्त वीर सिंह के साथ।